मित्रों आज दो खबर लेकर के आया हूँ सबसे पहली खबर है दिल्ली हाई कोट अर्थात मानी उच नयाल है दिल्ली ने अनुवादक परिक्षा के टाइपिंग टेस्ट के लिए विध्यप्त जारी कर दी है और अधिकांश लोगों के पास अब तक इसका कॉल लेटर पहु काफी लोग घबडाए हुए हैं कि मंगल फॉंट क्या बला है इसके बारे में मैं भी बात करूंगा और दूसरी खबर मैं आप बता दूं कि CAG का विंडो कल खुल रहा है आप मैसे जिन लोगों ने CAG के परिक्षा में क्वालिफाई किया है आप लोग प्रयास करेंगे कि क सतरी कोनों ने बुलाया है कई लोगों के पास phone आचुका है कुछ लोगों के पास मेल आचुका है आप लोग अपना मेल और phone देख लीजिए हो सकता है, किसी अंजाद नमबर से और अभी आप इग्नोर न करें, हो सकता है, वह आपके लिए बुलावा आ रहा हूं, दिली से. चलिए, इसके साथ ही अब हम आगे बात करेंगे, मंगल-फॉंट के बारे में. मंगल फॉंट में आप कैसे टाइप करेंगे मंगल फॉंट की बात करूँ इसके पहले मैं एक छोटी सी कहानी बताऊंगा पिछली बार अभी जो चुना हुआ था लोगसभा का चुना हुआ था उसमें एक ऐसा प्रत्याशी था जो फूट-फूट कर रो रहा था पंजाब का प्रत्याशी था उसे केवल साथ वोट मिले थे तो पत्रगारों ने पूछा कि पाजी क्यों रो रहे हो बोला पाजी साब मैं रो इसलिए नहीं रहा हूं कि मैं हार गया रो मैं इसलिए रहा हूं कि मुझे मेरे घर वालों ने ही वोट नहीं दिया उसका मतलब है कि उसके घर वालों ने ही उसे इस लायक नहीं समझा कि वोट दिया जाए और उसे इस बात का दुख था कि यह जो साथ वोट मिले थे वो अपनों के नहीं कहरों के थे यही स्थिती हमारी और आपके बीच के रिष्टे की है फॉंट की जो अस्विदा है फॉंट की जो शंका है उसके उपर मैंने तीन से चार वीडियो डाला है और मैंने उसमें विस्तार से आपको बताया कि यह मंगल बुद्ध ब्रहस्पती शुक के चक्कर में ना पड़े यूनिकोट समर्थित जो फॉंट्स है विड्डोस 2007 जब आया था उसमें मंगल था उसके बाद आठ आया तो उसमें अपराजिता आ गया आठ के बाद फिर दस आया दस में कोकिला आ गया और कोकिला के बाद अभी ग्यारह में कोई नया फॉंट्ट है अर्थात यह सब यूनिकोट समर्थित फॉंट्ट है आपको मैंने बस यही सला दी थी कि आप जो कीबोर्ड चुनेंगे वह कीबोर्ड आपका box रहता है तो अगर आपका advanced version है तो उसमें कोकिला अपराजिता या कुछ ऐसा font आता है वह भी unicode समर्थी था और वह मंगल जैसा ही है आप जब परिक्षा देने जाएंगे तो वहाँ जो भी आपको set मिलेगा उस पर आप जो टाइप करेंगे वह मंगल में ही उभर कर आएगा नहीं आता है तो आप उसमें जाकर के एक बार setting में change कर लीजे हो जाएगा आप अगर इंस्क्रिप्ट में टाइप किये हैं तो यहां मंगल आजाएगा यहां एक chapter आपका पूरा होता है इससे संबंदित जो वीडियो था वह मैं इस वीडियो के description में डाल दे रहा हूँ और pop-up भी करेगा यहां आप यह दिचाहें तो उस वीडियो में देख सकते हैं विस्तार से मैंने बताया है दूसरी बात और है कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने इंस्क्रिप्ट में टाइपिंग नहीं सीखा उन्होंने रेमिंग्टन कीबोर्ड से टाइपिंग सीखा अर्थात उनका जो font है वह कृती देव font है चुकि उसमें मांगा गया है 10 मिनिट में हिंदी में आपको 200 शब्द टाइप करना है और अंग्रेजी में 300 शब्द टाइप करना है तो कृती देव में जिन लोगोंने भी तक टंकन सीखा है उनके अंदर यह खलबली है कि हम मंगल font कैसे लिया है देखिए अगर आपके पास Microsoft Windows वाले computer है तो उसमें कुछ नहीं है भाषा इंडिया.com पर जाएए वहाँ से Indic Keyboard डाउनलोड करिए इसके उपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है Indic Keyboard जब आप डाउन करेंगे उसमें Indic 3 है, Indic 2 है दोनों में इसको एक डाउनलोड करेंगे तो नीचे जाकर कि Keyboard की सेटिंग में सेटिंग कर देंगे तो आप Remington Keyboard से ही टाइप करेंगे लेकिन जो font आएगा वो आपका मंगल में आएगा और जो परिक्षा ले रहे हैं उनको भी इस बात की भली भाती जानकारी होगी तो आप से पूछ लेंगे Remington Keyboard में करोगे या इंस्क्रिप्ट में आप Remington में करेंगे तब भी उसमें Mangal Font का डिटेल डाल के रखेंगे इस वीडियो में फिर एक पॉप अप कराऊंगा आगे और वीडियो डिस्क्रिप्ट में भी मैं डाल दूँगा कि अगर आप कृतिदेव में करते हैं तो अपने कंप्यूटर में आप किस तरह से Mangal Font मतलब Remington Keyboard से Mangal Font में टाइप कर सकते हैं आप उसमें टाइप कर लीजी दो एक दिन करके देख लीजे बहुत अच्छे से हो जाएगा कोई असुविधा नहीं होगी घबडाने की कोई बात नहीं है घबडाने की बात यह है कि आप जो टाइपिंग कर रहे हैं उसका अभ्याज बढ़ा दीजे चोकि आप कोड में जा रहे हैं तो कोड से संबन्दी जितने आदेश है या अनियम अधिनियम है उनको कहीं से दाउनलोड कर लीजे और उसे ले करके टाइप करी कठीन शब्द होंगे तो आपको पता चलेगा आप कैसा कर रहे हैं और अच्छे से कीजे अभी 25 में समय है आप कर पाएंगी मुझे पूर्ण विश्वास है कोई अस्विधा हो तो आप टेक्स्ट बॉक्स में मैसेज करिए आपके अस्विधा का निवारण करने का प्रियास करूँगा हाँ एक बात और है मैंने जैसा की कहा कि मेरे सरदार जी का मैंने उधारण दिया था तो आप मेरे अपने हैं अगर आप मेरे latest updates को नहीं देखते हैं तो बेर्थ है मेरी है मेहनत अगर आपने वो घंटी वाला button आइकॉन नहीं क्लिक किया तो कर दीजे कुछ update देता हूं तो कभी कभी गलती से देख लिया करिए क्योंकि सब्सक्राइबर भी count होते हैं और उसके आधार पर फिर आपको सुचनाय भी समय पर मिलती है चलिए अगरी चर्चा में शेगरी आ रहा हूं तब तक के लिए नमस्कार जैहिन